जय हिंद, वंदे मातरम साथियों, मैं हूं प्रिंस। तो भाई स्वागत है आप सभी का Study For Genius के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में। जी हाँ दोस्तों, एसएससी जीडी 2023 की जो आंसर की है इसको लेकर काफ़ी सारे बच्चे परेशान बैठे हैं कि हमारी जो आंसर की है वो कब तक हमारे बीच में आने वाली है। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को सबसे पहले यहाँ बता दूं कि लगातार दोस्तों जो एसएससी जीडी की आंसर की है इसके लिंक जनरेट किए जा रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये लिंक दोस्तों पहले आया था कुछ दिन पहले, लेकिन इस बार फिर से दोस्तों जो आंसर की का लिंक है वो जनरेट किया गया है। जी हाँ दोस्तों, प्रूफ के साथ बात करने वाले हैं तो वीडियो को चलिए शुरू कर लेते हैं। वीडियो को कंप्लीट विजिट करने के बाद ही कुछ आपका रेस्पॉन्स है कमेंट में दीजिएगा। अगर आप चाहते हैं कि आप दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब करें तो सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा नहीं लगता है तो आप वीडियो को डिसलाइक और चैनल को अनसब्सक्राइब भी कर सकते हैं, लेकिन पसंद आने पर दोस्तों वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू कर लेते हैं। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बात करेंगे यहाँ पर अगर आप भारतीय थल सेना यानी इंडियन आर्मी की तैयारी कर रहे हैं तो यहाँ पर अग्निवीर के लिए दोस्तों सबसे बेस्ट बुक आती है चक्षु पब्लिकेशन की। जी हाँ दोस्तों, अग्निवीर इंडियन आर्मी के लिए ये बेस्ट बुक है, आप ले सकते हैं जीडी के लिए। और फ्रेंड्स यहाँ पर आप देखेंगे ये बुक जो है आप लोगों के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट और दोस्तों काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बुक रहने वाली है। जी हाँ दोस्तों, इस बुक को अगर आप परचेस करना चाहते हैं तो इसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी को प्रोवाइड करा दिया है, वहाँ से आप इसे ऑनलाइन परचेस कर सकते हैं। इस बुक की खास बात यह है कि इसमें जो आपको उत्तर है वो बिल्कुल व्याख्या सहित दोस्तों देखने को मिल, मिलते हैं। इसमें डिटेल सॉल्यूशन आप सभी को मिल जाता है। अगर दोस्तों आप इस बुक को ऑफलाइन परचेस करना चाहते हैं तो इसे दोस्तों नज़दीकी बुक सेंटर से भी आप इसे ऑफलाइन परचेस कर सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा दोस्तों बेस्ट बुक रहने वाली है चक्षु पब्लिकेशन की। और दोस्तों साथ में इनकी और भी बुक आती है, जैसे अग्निवीर दोस्तों जीडी हो गया, अग्निवीर क्लर्क जी हो गया, अग्निवीर ट्रेडमैन हो गया, अग्निवीर सैनिक टेक्निकल हो गया, ये और भी इनकी बुक आती है। अगर इनको भी आप लेना चाहते हैं तो ये भी दोस्तों आप ले सकते हैं। इनका भी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी को मिल जाएगा। अभी अभी ऑफिशियल वेबसाइट पर से आया है या किसी ने बनाया है ये कहना मुश्किल है, लेकिन ये वायरल किया जा रहा है, आप सभी के सामने है। यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा है the login to form will be available only between, यानी कि आप दोस्तों यहाँ पर लॉगिन कर सकते हैं यहाँ फॉर्म में 18 फरवरी से लेकर तीन घंटे 45 मिनट के अंदर, ठीक है, यानी तीन बजकर तीन बजकर पैंतालीस मिनट से लेकर पच्चीस दो दो हज़ार तेईस के बीच में, ठीक है, और सत्रह यानी सत्रह बजे तक, यानी शाम के पाँच बजे तक, ठीक है। तो ये चीज़ें कुछ लिखी गई है इसमें यहाँ पर, यानी आपको जो टाइम मिलेगा वो सात दिन का मिलेगा, यानी कल ये बोला जा रहा है कि आपके आंसर की आ जाएगी। इसमें ये सारी चीज़ें लिखी हुई हैं, लेकिन ये कितना सही है कितना गलत है ये दोस्तों अभी इसका यहाँ पर पोस्टमार्टम हो जाएगा। देखिए दोस्तों यहाँ पर अगर आप देखेंगे इसमें सही गलत की बात कर लें तो देखिए अभी अगर आप देखेंगे तो अभी अठारह तारीख नहीं आई है, ठीक है। सत्रह तारीख को वीडियो बना रहा हूँ मैं, और यहाँ पर ऊपर क्या लिख दिया है, डेट एक्सपायर्ड, ठीक है, यानी डेट एक्सपायर हुई हो चुकी है इसकी। भाई साहब जब डेट आई नहीं है तो डेट कहाँ से एक्सपायर हो चुकी है वो मुझे आप बता दीजिए। लेकिन किसी ने इसके साथ छेड़छाड़ की है और इसको दोस्तों बिल्कुल बदल बदला दे, मतलब बदल दिया है। भाई साहब डेट एक्सपायर तब की जाती है जब डेट निकल चुकी हो। अभी तो 18 तारीख आई भी नहीं है तो डेट एक्सपायर कहाँ से हो जाएगी। सबसे पहली बात तो ये होती है। और ऐसा कोई भी नोटिस अभी एसएससी की साइड पर आया भी नहीं है जो हमने चेक किया है, ठीक है। ये सब दोस्तों मिली जुली सबकी आ, ये होती है। सभी लोग दोस्तों ऐसे बना बनो के अपना यूज के चक्कर में यहाँ पर आते हैं और कुछ लोग बोलेंगे मेरे ऊपर उंगली उठाएंगे कि सर आप भी यूज के ऊपर वीडियो बना रहे हो। नहीं, मेरा मतलब दोस्तों अगर आप यूज का समझ सकते हो तो समझ लीजिए। मेरा मतलब ये है कि दोस्तों आप यहाँ पर जो है परेशान ना हो, आपके लिए ये जो चीज़ें आ रही है इनसे आप बचें। जब भी आंसर की आएगी तो सबसे पहले आपको अपडेट कर दिया जाएगा। और फिलहाल दोस्तों जो लिंक जनरेट किया गया था वो दोस्तों आया था आपका पंद्रह तारीख को, ठीक है, और वो पंद्रह तारीख के बाद उसे हटा लिया गया है, उसके बाद कोई भी लिंक जारी नहीं किया गया है। अब बात आती है कब दोस्तों इसका लिंक जारी किया जाएगा, तो मैं आपको कितनी बार बता चुका हूँ, बाईस तारीख से लेकर पच्चीस तारीख के बीच में कभी भी दोस्तों आपकी आंसर की आपके सामने टपक सकती है। जी हाँ दोस्तों, तो परेशान बिल्कुल ना हो। और जो भी अभ्यर्थी इस चीज़ को लेकर परेशान बैठे हैं कि आंसर की कब तक आएगी, कितने पर कट ऑफ जाएगा, मैं तैयारी फिजिकली करूँ या नहीं करूँ, तो वो दोस्तों ऐसे ही परेशान होते रहेंगे भाई। जिसको अपनी तैयारी करनी है ना वो लग भी चुका है तैयारी करने में। वो दस लोगों से पूछेगा नहीं कि भैया मेरे इतने नंबर आ रहे हैं, मैं तैयारी करूँ या नहीं करूँ, मेरे इतने नंबर है, मैं तैयारी करूँ ना करूँ। मेरे भाई गर्मियों में फिजिकल होगा, हालत ढीली हो जाएगी, सही बता रहा हूँ। पिछली बार तो मेरा इकतीस मई को था फिजिकल, उसमें भी मेरी हालत ख़राब हो गई थी भाई फिजिकल देते टाइम, ठीक है, गर्मियों में, क्योंकि जितनी जल्दी अगर आप उस सेंटर में बढ़ जाते हो उतनी जल्दी फिजिकल मार लेते हो ना तो हालत ठीक होती है। अगर बाद में दोस्तों पाला पड़ गया ना आपका सात या आठ बजे करीब, इतनी तगड़ी धूप निकलती है दोस्तों गर्मियों में सात बजे आठ बजे के बीच कि पूछो मत भाई। तो इसलिए किसी से पूछो मत, सिर्फ दोस्तों अपनी तैयारी में लग जाओ यार, आपका शरीर तो फिट होगा उससे, आपको कोई परेशानी थोड़ी है दौड़ने से, आपके लिए बेनिफिट है उसमें, आगे में आगे काम आ जाएगा। अगर आप पहली बार रनिंग कर रहे हो तो अभी से दौड़ना शुरू कर लीजिए, आप, आपके हेल्थ के लिए इम्पोर्टेंट है। अगर आप सोच रहे हैं कि मैं फिजिकल जब मेरा आंसर किया जाएगा, नंबर चेक हो जाएगा, रिजल्ट आ जाएगा तभी दौड़ मारूंगा, तो ये सबसे बड़ी गलतफहमी है, ठीक है। इससे इससे बचे।
अगर आप डेली भी नहीं जाते तो दोस्तों कम से कम एक दिन एक दिन गैप करके चले जाइए, या हफ्ते में दोस्तों दो दिन तीन दिन चले जाइए, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। लेकिन अभी आपको जो है ज़्यादा रनिंग नहीं करना है, सुबह शाम नहीं करना है, केवल एक ही टाइम करना है, क्योंकि भाई साहब अगर अभी करेंगे ना तो लास्ट में जाकर आपका जो स्टेमिना बचा रहेगा और आपके लिए इंपॉर्टेंट ये स्टेमिना है अभी इस टाइम, ठीक है। तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में इतना ही, मैं आपको बता चुका हूँ आंसर की कब तक आएगी। Thank you all for, जय हिंद, वंदे मातरम।